शुक्रवार से दिल्ली NCR में दिल्ली मेट्रो की मजिंटा और ग्रे लाइन भी शुरू कर दी गई शुक्रवार सुभए 7 बजे से इन रूटों पर मेट्रो दोडने लगी मेट्रो के पूरे नेट्वर्क को शनिवार यानी 12 सितंबर से पहले की तरह सुभए 6 बजे से राद 11 बजे तक चलाया जाएगा इसके मद्दिनजर DMRC के मैनेजिंग डिरेक्टर मंगू सिंग ने लोगों से खास अपील की है सुनिये दिल्ली मेट्रो में यातरा करने वाले मेरे सभी साथियों जैसा कि आप जानते हैं कि कल से दिल्ली मेट्रो की सर्विसे सभी लाइनों पर चलू हो जाएगी नॉर्मल टाइमिंग्स हैं उस पर सर्विसेज अवेलेबल रहेंगी कल से लेकिन मैं आपका ध्यान इस ओर दिलाना चाहता हूँ कि सोशल डिस्टेंसिंग नॉर्म्स के चलते हैं जो हमारी केपेसिटी है मेट्रो की वो काफी रिड्यूजड हो गई है जैसे कि हम 200-300 पैसेंजर एक कोच में पहले ले जाते थे अब वो केपेसिटी घटकर सिर्फ पचास रह गई है तो इस बात को ध्यान में रखते हुए मेरा आप से अनुरोध है कि आप अपनी यात्रा इस तरह से प्लान करें कि आप पीक आवर्स को वाइड करें को करी कर सकते हैं, ज्यादा पैसेंजर को करी कर सकते हैं मेरी सारे एंप्लायर्स से भी ये प्रात्ना है कि वो अपने ओफिस टाइमिंग्स तुड़ा स्टेगर कर ले और जो उनका एंप्लाई हैं उनको वो अलाव करें कि वो टाइमिंग्स अपने एड़स्ट करें पीक आवर्स को बचाने के लिए और अभी ये ना समझें के सब कुछ नॉर्मल हो गया है अभी जो लोग अगर वर्क फ्राम हूम कर सकते हैं तो वो वर्क फ्राम हूम कंटीनूर रखें तो मेरी ये आप से अनुरोध है दिली मेट्रों की बहतर सेवा बनाने में आप हमारा सहुख करिए मैं एक बार फिर से ये अपील करना चाहता हूँ आप सब से कि आप इस पीक को ब्रेक करिए मैं आपको एक और सलाह देना चाहता हूँ कि नॉन पीक आवर्स में हमारी सर्विसेज पीक आवर्स की तरह ही चलती रहेंगी तो जो वो कैपेसिटी अवेलेबल है नॉन पीक आवर्स में उसका आप लाव उठाईए पीक को ब्रेक करिए और बहतर सर्विस पाईए